Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Study with pn lodha। दोस्तों, जितनी भी शिक्षण विधियाँ आपको पढ़ाई है उनका टेस्ट लिया जा रहा है। तो ये टेस्ट नंबर पाँच हुआ है, इसके पहले मैं चार टेस्ट और ले चुका हूँ। और अगर आपने वो चार टेस्ट सोल्व करके नहीं देखे तो एक बार उन वीडियो को देखिए। प्लेलिस्ट में रीट टेस्ट नाम का एक मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, तो रीट टेस्ट एक बार तो चैनल पे जाइए, फिर प्लेलिस्ट में जाइए, फिर रीट टेस्ट की जो प्लेलिस्ट है उसमें मैंने ये चार वीडियो डाल रखे हैं। अब ये पांचवा वीडियो है जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसमें कुल तीस प्रश्न होंगे। ईमानदारी से आपको प्रश्न करना है और बिल्कुल कमेंट करके आपको ज़रूर बताना है कि तीस में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। अगर आप पच्चीस प्रश्न सही कर देते हो, देखो ये प्रश्न थोड़े मैंने कठिन बनाए हैं, इनका लेवल थोड़ा हाई रखा है, ठीक है। तो अगर पच्चीस प्रश्न तो लगभग नहीं हो पाएंगे आपसे, लेकिन अगर फिर भी आप पच्चीस कर देते हो तो यकीन मानिए कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है, बहुत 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 ज़्यादा अच्छी। तो चलिए एक एक प्रश्न को अपन आराम से सोल्व करेंगे, आपको टाइम भी मिलेगा कि भाई हाँ आपको सोल्व करना है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। और ये जो भाषाई कौशल अपने पूरे हो चुके हैं उनके ऊपर ये अधिकतर प्रश्न रहेंगे इसमें, क्योंकि जो भाषाई कौशल की विधियां हैं वो पूरी हो चुकी है, अभी नाटक शिक्षण की विधियां चल रही है अपने। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर यार आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करके जाइए। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, प्रश्न नंबर एक, पठन कौशल का उदाहरण है। समझना आराम से। प्रश्न पहला क्या है, पठन कौशल के बारे में पूछ रहे हैं कि पठन कौशल का कौन सा उदाहरण है। छात्र अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिख रहे हैं, अध्यापक मोहन से लिखवा रहा है, सीता किताब पढ़ रही है और छात्र गृह कार्य कर रहे हैं। तो इनमें से कौन सा उदाहरण पठन कौशल से संबंधित है? दोस्तों आपको इसके लिए दस सेकंड का समय दिया जाता है, बताइए। इसका राइट आंसर रहेगा सीता किताब पढ़ रही है, ठीक है। तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो इसका राइट रहेगा, ये पठन कौशल का उदाहरण है। तो ये पहला प्रश्न था, आपको कमेंट करके जरूर बताना है, मैं वापस बोल रहा हूँ, आपको कमेंट करके जरूर बताना है। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। सबसे सरल भाषाई कौशल माना जाता है लेखन, पठन, श्रवण और वाचन। ये चार जो भाषाई कौशल है इनमें सबसे सरल भाषाई कौशल कौन सा है? तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों, एक बार आप बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर सबसे सरल की बात की जा रही है तो सबसे सरल है श्रवण कौशल, ठीक है। इसका आंसर भी तीसरा वाला ऑप्शन ही रहेगा। तो ये दो प्रश्न हो चुके हैं। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, समस्त भाषाई कौशलों में सबसे कठिन कौशल माना जाता है पठन, श्रवण, लेखन या वाचन। सबसे कठिन की बात की जा रही है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों, एक बार आप बता दीजिए। इसका राइट आंसर रहेगा सबसे कठिन में लेखन, ठीक है। यहाँ पे भी तीसरा ऑप्शन ही राइट रहेगा। तो तीन प्रश्न में तीनों तीसरा ही ऑप्शन ज़्यादा राइट है। चलिए चौथा प्रश्न देखते हैं। लेखन कौशल के विकास हेतु बालकों को सर्वप्रथम सिखाना चाहिए लेखनी पकड़ना, वर्ण बनाना, आकृतियां बनाना या सभी। इसमें देखिए आप 25 प्रश्न कर ही नहीं पाओगे, देखना आप अभी लेवल बढ़ेगा इनका, है ना। तो लेखन कौशल के विकास हेतु बालकों को सर्वप्रथम क्या सिखाना चाहिए? लेखनी पकड़ना सिखाना चाहिए या वर्ण बनाना या आकृतियां बनाना या सभी? सबसे पहले की बात की जा रही है। तो दोस्तों इसका आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर रहेगा सबसे पहले अगर आप बालक को लेखन कौशल सिखा रहे हो तो सबसे पहले आपको लेखनी पकड़ना कि बालक को बताना पड़ेगा कि लेखनी कैसे पकड़ते हैं। ये चीज़ें सभी मैंने वीडियो में बता रखी है, ठीक है। इसका पहला वाला ऑप्शन राइट रहेगा। चार प्रश्न हो गए। चलिए पांचों प्रश्न देखते हैं। पांचों प्रश्न है, मोंटेसरी की समस्त विधियां आधारित है किस पर आधारित है? क्रिया पर आधारित, सीखने पर आधारित, पठन पर आधारित या ज्ञानेंद्रियों पर आधारित? दोस्तों इसका राइट आंसर बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर रहेगा ज्ञानेंद्रियों पर आधारित, ठीक है। ये भी पढ़ा रखा है अच्छी तरह से आपको। चलिए इसका छठा प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न ये ठीक, अध्यापक के द्वारा बालक में लेखन कौशल का विकास करना, समझना है थोड़ा सा प्रश्नों का लेवल। पांच प्रश्न हो गए, छठा प्रश्न है अध्यापक के द्वारा बालक में लेखन कौशल का विकास करना। अब फिर इसके बाद में ऑप्शन है आपके आवश्यक है, दूसरा ऑप्शन है इससे बालक अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त कर सकता है, तीसरा ऑप्शन है यह अंतिम कौशल है इसलिए इसका विकास करना जरूरी है, और चौथा ऑप्शन है एक सामान्य प्रक्रिया है। तो बताओ अब अब यहाँ पे उलझे हुए प्रश्न डाल दिए मैंने। दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा दूसरा ऑप्शन, इससे बालक अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त कर सकता है। क्योंकि आपको पता है बहुत सी बार किसी चीज़ को अपन बोलने में झिझक, बोलने में दिक्कत आती है, उसको स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं कर सकते, लेकिन लिखकर उस चीज़ को अच्छी तरह से अपन समझा सकते हैं, ठीक। तो इसका ऑप्शन रहेगा दूसरा वाला, इससे बालक अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त कर सकता है। चलिए सातवां प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न, शिक्षक द्वारा संपूर्ण वर्णमाला को श्यामपट्ट पर लिख दिया जाता है, तत्पश्चात सभी छात्र सरलता के आधार पर स्वतंत्र रूप से वर्णों का चयन करके वर्णमाला का लेखन करना सीखते हैं। शिक्षक द्वारा वर्णमाला लेखन हेतु कौन सी विधि उपयोग में लाई गई है? ध्वनि साम्य विधि, जैकट आर्ट विधि, अनुकरण विधि या मोंटेसरी विधि? बताओ भाई, समझो एक बार प्रश्न को समझो कि वर्णमाला को वो श्यामपट्ट पे लिख रहा है, फिर छात्र सरल, जो छात्रों को सरल वर्ण लग रहे हैं उनको स्वतंत्र रूप से वो वर्णों का चयन कर रहे हैं और वर्णमाला का लेखन करना सीख रहे हैं। तो ये विधि है दोस्तों, एक बार आप बता दीजिए, ये विधि है अनुकरण विधि, जिसके दो भेद होते हैं।
एक तो रूपरेखा अनुकरण विधि और एक स्वतंत्र अनुकरण विधि। ये स्वतंत्र अनुकरण विधि की बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? तीसरा वाला ऑप्शन। ये सातवां प्रश्न। आठवां प्रश्न देखिए, समझना है थोड़ा। श्रवण कौशल मतलब सुनना के विकास की सर्वश्रेष्ठ विधि है। अनुकरण विधि, नाटक विधि, किंडरगार्टन विधि, गीत व कहानी विधि। श्रवण कौशल के विकास की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा, एक बार आप बता दीजिए। हाँ बिल्कुल, इसका राइट आंसर रहेगा गीत व कहानी विधि, ठीक है। गीत व कहानी विधि, इन चीजों को मैंने अच्छी तरह से पढ़ा रखा है आपको। आ, आ, इसका जो आठवां प्रश्न है इसका आंसर है गीत व कहानी विधि। नौवां प्रश्न देखिए, भाषाई कौशलों का सही क्रम है। अब आपको पता है लेकिन ऑप्शन में देखना पड़ेगा कि आपको कौन सा वाला ऑप्शन राइट करना है। प्रश्न नंबर नौवां है भाषाई कौशलों का सही क्रम। पहला है सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना। दूसरा है सुनना, पढ़ना, लिखना, बोलना। तीसरा है, ये तीसरा है दोनों है ना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। और चौथा है पढ़ना, लिखना, सुनना, बोलना। तो अब इस बताइए इसमें से कौन सा वाला राइट आंसर रहेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ये जो पहला है ये मॉन्टेसरी के अनुसार अगर पूछता तो पहला वाला राइट रहता, और ये जो है ये सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना ये वाला सही माना जाएगा भाषाई कौशलों का क्रम। मतलब बालक बालक पहले सुनता है, फिर बोलता है, फिर पढ़ता है और फिर अंत में लिखना सीख जाता है। तो चलिए नौवां प्रश्न का आंसर तीसरा वाला ऑप्शन है। दसवां प्रश्न देखते हैं। तो ये रहा दसवां प्रश्न, भाषा कौशलों के बारे में कौन सा कथन सही है? समझना, भाषाई कौशलों के बारे में कथन पूछ रहे हैं कि ये जो चार कथन हैं इनमें से कौन सा वाला राइट है। तो पहला है भाषा के कौशल में केवल पढ़ना लिखना महत्वपूर्ण है। दूसरा है भाषा के कौशलों में मूल रूप से सुनना बोलना ही महत्वपूर्ण है। तीसरा है भाषा के कौशल केवल क्रमबद्ध रूप से ही सीखे जाते हैं। और चौथा है भाषाई कौशल अंतर संबंधित होते हैं। तो ये सभी अदर स्टेट और सी टेट वगैरह इनके जो पेपर में आए हुए ना प्रश्न है ना, उनको छाटा है मैंने यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर बताना है। भाषा कौशलों के बारे में कथन पूछ रहा है कि कौन सा कथन सही है। तो देखो पहला देखते हैं, अब आपको बताना है। चलिए मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर है भाषाई कौशल अंतर संबंधित होते हैं। अब आपके दिमाग में आया होगा कि भाषा के कौशल केवल क्रमबद्ध रूप से ही सीखे जाते हैं। तो जैसे सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, तो मॉन्टेसरी ने तो अलग बताया है, लिखना पहले बता दिया, तो उन्होंने भी तो कुछ देखा होगा, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन है भाषाई कौशल अंतर संबंधित होते हैं, ये वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट माना गया है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एक एक प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर ग्यारहवा देखते हैं।
ग्यारहवां प्रश्न, मौन पठन का मुख्य उद्देश्य है सतही ढंग से पाठ खत्म करना, गहन अर्थ ग्रहण करना, बिना बोले पढ़ने की कुशलता का विकास करना और शांति के साथ पढ़ना। मौन पठन का मुख्य उद्देश्य पूछ रहा है, हालांकि उद्देश्य तो चारों है लेकिन मुख्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर बता देता हूं। इसका राइट आंसर है गहन अर्थ ग्रहण, अर्थ ग्रहण करना। दूसरा वाला ऑप्शन इसका राइट है। दिमाग में आया होगा बिना बोले पढ़ने की कुशलता का विकास करना, ये मौन पठन कहलाता है, ये इसका उद्देश्य नहीं होता है। ठीक है, गहन अर्थ ग्रहण करना ही मौन पठन का मुख्य उद्देश्य है। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? दूसरा ऑप्शन। प्रश्न नंबर बारहवां देखते हैं। बारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पठन का प्रकार नहीं है? नहीं है, ठीक है, सस्वर पठन, मौन पठन, अर्थ पठन, द्रुत पठन। इसमें नहीं पठन का प्रकार नहीं है, ये देखना है आपको। तो दोस्तों इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, अर्थ पठन कोई नहीं होता है, क्योंकि आपको पता है सस्वर पठन होता है, मौन पठन होता है, द्रुत पठन होता है। सभी चीज़ें बता रखी है, वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल पे जरूर जाए वीडियो देखने के लिए। प्रश्न नंबर तेरहवा, पठन कौशल में सर्वाधिक महत्व है शब्दों का अर्थ, वाक्य का अर्थ, द्रुत गति से पढ़ना या मुख्य बिंदु या विचार को ग्रहण करना। अब इसमें से पठन कौशल का महत्व पूछ रहा है, वो भी सर्वाधिक। हालांकि महत्व तो चारों का है लेकिन आपको सर्वाधिक देखना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है मुख्य बिंदु या विचार को ग्रहण करना, चौथा वाला ऑप्शन। ठीक, चौदहवां प्रश्न देखते हैं, लेखन कौशल के विकास में सबसे कम महत्वपूर्ण है। ये क्या पूछ रहा है? सबसे कम महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण नहीं पूछ रहा है, न्यूनतम देखना है कि सबसे कम महत्वपूर्ण कौन सा है। तो सुलेख पहला ऑप्शन, चित्रांकन दूसरा ऑप्शन, मन की बात लिखना तीसरा और घटनाओं दृश्यों का लिखित वर्णन करना चौथा। तो सबसे कम महत्वपूर्ण कौन सा है लेखन कौशल के विकास में? सुलेख है या चित्रांकन है या मन की बात लिखना है या घटनाओं या दृश्यों का लिखित वर्णन करना है। तो सबसे कम महत्वपूर्ण की बात की जाए तो चित्रांकन सबसे कम महत्वपूर्ण है, क्योंकि चित्रांकन का मतलब क्या है? चित्रों का अंकन करना, चित्रों को बनाना। तो चित्रों को बनाने से लेखन कौशल का विकास थोड़ी होता है, वो तो चित्रकला का विकास हो गया। तो इसलिए इसका राइट आंसर कौन सा माना गया था? चित्रांकन। ठीक, पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सही है, ठीक है, कौन सा कथन सही है? पहला है, बच्चों में भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है।
दूसरा है व्याकरण का ज्ञान भाषा प्रयोग की कुशलता का एकमात्र सुनिश्चित मानदंड है। तीसरा है भाषा सीखना भाषा की कक्षा में ही संभव है। और चौथा है मानक भाषा के प्रयोग पर अत्यधिक बल देना चाहिए। तो कौन सा कथन सही पूछ रहे हो? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता देता हूँ, एक बार आप देख लीजिए अपने हिसाब से। इसका राइट आंसर है बच्चों में भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, ये कथन सही है। ठीक है, ये पंद्रहवां प्रश्न है। तो मैं वापस कह रहा हूँ, अगर 25 या इससे ज़्यादा प्रश्न हो जाते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें और पर्सनल मुझसे कांटेक्ट करें, क्योंकि मेरा ये मानना है कि जो 25 कर लेगा उसको सही मार्गदर्शन मिल जाए तो उसका सिलेक्शन बिल्कुल आराम से हो सकता है। सोलहवां प्रश्न देखते हैं, बच्चों की पठन कुशलता का विकास करने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। अब पठन कुशलता का विकास करने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण की बात की जा रही है, तो पहला है भाषिक संरचनाओं का अभ्यास कराना, दूसरा है अर्थ की अपेक्षा उच्चारणगत शुद्धता पर बल देना, तीसरा है विभिन्न संदर्भों से जुड़ी सामग्री, और चौथा है पाठ्य पुस्तक में दिए गए अभ्यास। तो आपको पठन कुशलता का विकास कराना है और इसके लिए महत्वपूर्ण तो चारों हैं, लेकिन सबसे अधिक महत्वपूर्ण कौन सा है? ठीक, अब अब इसमें आपका राइट आंसर मेरे लगभग आप इसमें गलत करोगे। इसका राइट आंसर है भाषिक संरचनाओं का अभ्यास कराना। जो भाषा की मूल रूप से संरचनाएं हैं, जैसे वर्ण है, शब्द है, वाक्य है, इनका अभ्यास कराना, इनसे सबसे ज़्यादा पठन कुशलता का विकास होता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? भाषिक संरचनाओं का अभ्यास कराना, इसका जो पहला ऑप्शन है। सत्रहवां प्रश्न इसका है, देखते हैं। लिखना एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त करना चाहिए। देखिए प्रश्न सत्रह क्या है? लिखना, ये तो सिर्फ प्रश्न है, सिर्फ एक शब्द का ही प्रश्न है। पहला ऑप्शन क्या है? लिखना। पहला ऑप्शन है एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त करना चाहिए, एक तरह की बातचीत है, एक अत्यंत यांत्रिक प्रक्रिया है, एक बेहद जटिल प्रक्रिया है। तो लिखना इन चारों में से क्या है बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर माना गया था एक तरह की बातचीत है, क्योंकि आपको पता है जो व्यक्ति बोल नहीं सकता है वो लिख करके अपने विचारों को व्यक्त करता है। तो इसी तरह इस आधार पे माना गया था कि लिखना क्या है, एक तरह की बातचीत। ठीक, प्रश्न नंबर सत्रह हो गया। अठारहवां देखते हैं, भाषा सीखने का व्यवहारवादी दृष्टिकोण बीच में ये स्पेस पर बल देता है। तो भाषा सीखने का जो व्यवहारवादी व्यवहारवादी दृष्टिकोण है वो किस पर बल देता है? रचनात्मकता पर बल देता है, या भाषा प्रयोग पर बल देता है, या अभिव्यक्ति पर बल देता है, या अनुकरण पर बल देता है। तो ये चीज़ अगर आपने नहीं पढ़ी है तो डेफिनेटली आप गलत करने वाले हो, क्योंकि जो व्यवहारवादी दृष्टिकोण है उसका मानना है कि बालक को भाषा सिखाने के लिए अनुकरण पर बल देना चाहिए। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? अनुकरण, चौथा वाला जो है। प्रश्न नंबर उन्नीसवां है, किस साहित्य विधा को पढ़ाते हुए आप सस्वर पठन पर अनिवार्यता बल देंगे? मतलब आप किसी साहित्य को पढ़ा रहे हैं, उसमें कौन सी साहित्य विधा है जिसपे आपको सस्वर पठन अनिवार्य रूप से करना पड़ेगा? सस्वर मतलब बोल करके। तो जीवनी पर या यात्रा वृत्तांत पर या आत्मकथा पर या एकांकी पर। तो इसका भी आपको राइट आंसर करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है, क्योंकि ये चारों ऑप्शन एक जैसे लग रहे हैं। तो इसका राइट आंसर है यात्रा वृत्तांत पर। आप जब यात्रा वृत्तांत किसी को सुनाओगे तो बोलकर ही सुनाना पड़ेगा, ठीक है। ज-, अ, किसी चीज़ को अच्छी तरह से यात्रा वृत्तांत अगर कर रहे हो तो वहाँ पर सस्वर पठन हो, पठन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक। प्रश्न नंबर बीसवां देखते हैं। पठन कौशल का अभिप्राय है वाक्यों को पढ़ना, पढ़कर समझना, लिपि चिन्हों की पहचान या शब्दों को पढ़ना। तो पठन कौशल का अभिप्राय पूछ रहा है ये, क्या वाक्यों को पढ़ना ही पठन कौशल है, शब्दों को पढ़ना पठन कौशल है, या लिपि चिन्हों की पहचान पठन कौशल है, या पढ़कर समझना पठन कौशल है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है पढ़कर समझना। अगर आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हो और समझ रहे हो तभी वो पठन कौशल माना जाता है, ठीक। प्रश्न नंबर 20 का राइट आंसर दूसरा वाला, पढ़कर समझना। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं। सस्वर पठन का मुख्य उद्देश्य है बोल बोल कर पढ़ना, द्रुत गति से पढ़ना, मौन पठन करना और बच्चों में पढ़ने संबंधी झिझक दूर करना। तो सस्वर मतलब बोल कर पढ़ना का मुख्य उद्देश्य क्या है? बोल बोल कर पढ़ना ही है मुख्य उद्देश्य, या जल्द द्रुत गति से पढ़ना है, या मौन पठन करना है? मौन पठन तो ही नहीं हो ही गई नहीं इसमें, या बच्चों में पढ़ने संबंधी झिझक दूर करना। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बच्चों में पढ़ने संबंधी झिझक दूर करना, ठीक है। प्रश्न नंबर 21 का राइट आंसर है चौथा। बाईसवां प्रश्न देखते हैं। बाईसवां प्रश्न, बोलना कौशल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। बोलना मतलब वाचन कौशल, इसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? आप किसी चीज को बोल रहे हो तो उसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात क्या होती है? शुद्ध उच्चारण, समझकर बोलना, बोलने की गति तेज रखना या आंखों आंखों देखा वर्णन करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताना है आपको। इसका राइट आंसर है शुद्ध उच्चारण करना। मतलब आप किसी चीज को बोल रहे हो तो उसका उच्चारण बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए। समझकर तो बोलना ठीक है, लेकिन आप मान लीजिए शुद्ध उच्चारण नहीं कर रहे हो तो सामने वाला अर्थ का अनर्थ भी हो सकता है। इसलिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या माना गया है? शुद्ध उच्चारण। किसमें? बोलना कौशल में। तो चलिए प्रश्न नंबर तेईसवां देखते हैं। भाषा शिक्षक का दायित्व यह है कि वह सभी बच्चों से समान रूप से प्रश्न पूछे, सभी बच्चों की सहज भाषाई क्षमता को पहचाने, सभी बच्चों को समान रूप से गृह कार्य दे, या सभी बच्चों में भाषा प्रयोग की एक समान कुशलता विकसित करे। तो इसका राइट आंसर बताना है आपको।
इसका राइट आंसर है सभी बच्चों में भाषा प्रयोग की एक समान कुशलता विकसित करें, क्योंकि अगर आपके दिमाग में आया है सभी बच्चों की सहज भाषाई क्षमता को पहचाने, तो पहचानना अलग बात है और कुशलता विकसित करना उससे ऊपर है, इसलिए इसका राइट आंसर कौन सा है? सभी बच्चों में भाषा प्रयोग की एक समान कुशलता विकसित करें। आपको भी लेवल लग रहा होगा, लग रहा, लग रहा होगा कि भाई हाँ लेवल वास्तव में आई है। प्रश्न नंबर चौबीसवां देखते हैं। बालक सर्वप्रथम मातृभाषा को सीखता है। पहला ऑप्शन है मातृबोली के रूप में, दूसरा है चिल्लाने के रूप में, तीसरा है व्याख्यान के रूप में और चौथा है गाने के रूप में। तो मातृभाषा को किस रूप में सीखता है बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर मैं बता देता हूं। इसका राइट आंसर है मातृबोली के रूप में वो सबसे पहले मातृभाषा को सीखता है। पच्चीसवां प्रश्न देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का अवसर है, अवसर है कि प्राथमिक स्तर जो होता है बालक का कक्षा एक से पाँच, उस पर वो भाषा किस माध्यम से सीखता है? परिवार से, मित्र से, खेल से या सभी से? तो इसका राइट आंसर रहेगा सभी से। ठीक है, सभी से वो भाषा को ग्रहण करता है। प्रश्न नंबर छब्बीस देखते हैं। बालक की पहली पाठशाला है प्राथमिक विद्यालय, शिशु शिक्षा केंद्र, परिवार या आंगनवाड़ी। पहली पाठशाला की बात की जा रही है तो इसका राइट आंसर है परिवार। छब्बीसवें प्रश्न का राइट आंसर रहेगा परिवार। ऐसा नहीं है आंगनवाड़ी कर दो या शिशु शिक्षा केंद्र के दो। सबसे पहले बालक, सबसे पहले बालक परिवार में ही सीखना चालू करता है, इसलिए परिवार को प्रथम पाठशाला माना गया है। सत्ताईसवां प्रश्न देखते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है, प्रार्थना सभा में जो प्रार्थना होती है स्कूलों में, उसमें समाचार कथन से किस योग्यता का विकास होता है? कोई भी बालक होता है वो समाचार को मतलब अखबार या फिर कोई न्यूज होती है उसके माध्यम से वो बोलता है, तो उससे किस योग्यता का विकास होता है? अर्थग्रहण योग्यता का, या बोलने की योग्यता का, या सुनने की योग्यता का, या अभिव्यक्ति की योग्यता? बताइए इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों। इसका राइट आंसर है बोलने की योग्यता का विकास होता है। ठीक है, जो माना गया है वही बता रहा हूँ, क्योंकि बालक बोल रहा है प्रार्थना सभा में, समाचार पढ़ रहा है, तो फिर बोलने की कोशिश जो योग्यता है उसका विकास होना जरूरी है। चलिए अट्ठाईसवां प्रश्न है, भाषाई कौशलों के विकास हेतु कितने तत्वों का उल्लेख किया गया है? तो भाषाई कौशलों के विकास हेतु तत्व कितने हैं? पांच हैं या छह हैं या चार हैं या तीन हैं? तो अब ये प्रश्न बहुत सीधा है, बहुत ज़्यादा सीधा प्रश्न है, लेकिन आप इसमें भी उलझ रहे हो कि भाषाई कौशलों के विकास हेतु कितने तत्वों का उल्लेख किया गया है? पाँच, छः, चार, तीन। कुछ भी नहीं सोचना है। इसका राइट आंसर रहेगा चार। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? चार। चार तत्व कौन कौन से? सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। ठीक है, जो भाषाई कौशल है वही भाषाई तत्व कहलाते हैं।
क्लियर है सभी के? तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? चार। यार वीडियो अगर अच्छा लगे आपको तो लाइक भी करके जाइए, और अगर किसी चीज़ में आपको रीट संबंधित जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हो। ठीक है, प्रश्न नंबर उनतीसवां देखते हैं, कौन सा कार्य पहले कराना उचित है? प्रश्न नंबर उनतीसवां क्या है? कौन सा कार्य पहले कराना उचित है? वर्णमाला पढ़ना, वर्णमाला लिखना, सुनना या बोलना? बालक को सबसे पहले क्या कराना चाहिए? तो इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है दोस्तों सुनना, कि सबसे पहले श्रवण कौशल का विकास उसमें करना चाहिए। और इसका लास्ट प्रश्न है आज का, प्रश्न नंबर तीस, ग्राह्यात्मक कौशल कौन से हैं? मैंने आपको पढ़ाया था ना, अभिव्यंजनात्मक और ग्राह्यात्मक कौशल। ग्राह्यात्मक कौशल कौन सा है? सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, बोलना, पढ़ना या सुनना, पढ़ना। देख लीजिए ऑप्शन को। ग्राह्यात्मक कौशल का मतलब है जिनके माध्यम से अपन दूसरे के विचारों को ग्रहण करते हैं। तो सुनकर और बोलकर, पढ़कर या लिखकर, बोलकर या पढ़कर और सुनकर या पढ़कर। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सुनना और पढ़ना। या तो अपन किसी के विचारों को सुनकर ग्रहण करते हैं या पढ़कर ग्रहण करते हैं। क्लियर है ये भी? तो ये तीस प्रश्न थे, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है कि तीस में से आपके कितने प्रश्न राइट हुए हैं, जरूर से जरूर। अगर पच्चीस या इससे ज़्यादा प्रश्न राइट हो जाते हैं तो आप एक बार पर्सनली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और बिल्कुल आप जो दिशा है बिल्कुल सही दिशा में आप जा रहे हो। तो ये तीस प्रश्न हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। जल्द ही मिलते हैं दोस्तों, मैं शिक्षण विधियों का नेक्स्ट पार्ट और साइकोलॉजी का भी नेक्स्ट पार्ट लाने वाला हूँ। धन्यवाद सभी मित्रों को।